सब्सक्राइब करें फैसल जावे टीवी को और प्रेस करें इस बेल आइकन को ताके आपको मिल सके हमारे लेटेस वीडियो सबसे पहले असलाम अलेकूम और फैसल जावे देर आप देखने हैं फैसल जावे टीवी सुराब गोट मंडी से आपके साथ एक दफासे फिर हाजिर है वीडियो आज मेरे साथ एक भैसा है जो यहां पर एक लेम किया जा रहा है सांब के बहुत बड़ा जानवर है और बहुत एकस्पेंस और जानने ही कोशिश करते हैं यहां पर जो इनके मालिक हैं उसे असलाम अलेकूम सार क्या है जी ठीक ठाक है अच्छा जी यह क्या नसल का भैसा है कुछ बताएंगे आप इसके बारे में हमें अब जो मुर्ण नसल मुर्ण नसल एक नसल है बैसों में जिनके बैसे बहुत से ज़्यादा चगडें बड़े साइस के होते हैं यह उस नसल का भैसा है तो यह बेशने के लिए ले हा अच्छा यह इसके बारे में और बताएं यह कितने दांद का जनवर है इंशे दं कर गोग외 और अपकर धाल में इसका वजन और आपके फियुब कितना होगा हम देख तो सकते हैं काफी साथ मन के करीब है यह तो यह आप देख सकते हैं आचा ठीक है थोड़ा इसको हम देख सकते हैं इसको चला के तो यह आप देख सकते हैं बहुत ही बड़े साइस का मुरा नसल का भैसा है जो के सुराब गोट मंडी में बेशने के लिए लाइम है और यह हमें थोड़ा चला के दिखा रहे हैं स्टेंब वाहो माशाला बहुत ही कि हाइट है और बिल्ट है आप अंदाजा लगा सकते हैं बहुत ही खुबसूरत है एक सकी यह पर खड़े रहे हैं तो यह आप देख सकते हैं बहुत ही बड़े साइस का मुरा नसल का भैसा है जो के सुराब गोट मंडी में बेशने के लिए लाइम है और यह हमें थोड़ा च बर्ड़ेस इसकी हाइट है और ब्राइल है आप अंदाजा लगा सकते हैं बोड़ी खुबसूरत है एक से इन ही पिक्ड़े रहे हैं बताइए अपने इस महरे इस किया थे नाम रखा है झाल उसका फक्र एकल की पाकिस्तान फक्र इपकिस्तान जदो नाम है एक इंडिया मे वाँ आपके पास पखर पाक किस्तान कहरें अच्छा तो आपको लगता है यह उतना बरा 맛있 kner जो है आप वाइद है जिनके पास है पाकिस्तान में आज तब ताम में 10 लाक में आज़ को आप देख सकते हैं बहुत जबरोंकि घर बड़े साइस का मुरा भैस है जो के पाकिसान में अविलिबल एंडियान कुछ विडियो अमनें भी देखे बहुते वे जो के मुरा फकर-पाकिस्तान और हमारा फकर-पाकिस्ता है और बहुत खुबसूरत भैसा है जैसा कि आप देख सकते हैं और बड़ी खुशी हुई देख के हमें भी कि हमारे पास भी इतने अच्छे बड़े साइस का और भैसा मौचूल जबर्दस शुक्रिया जी थैंक यू सो मच इसलाम अलेकम